अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Najam Alvi, you are watching my vlog channel. हम आहिस्ता आहिस्ता इलेक्ट्रिसिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी electric vehicle की तरफ, और पेट्रोलियम मसनूआत जो है उसका डी एंड हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और इन्वेस्टमेंट भी सारी जो पेट्रोलियम मसनूआत या ऐसी कंपनियों पे लगाते थे जो चीज़ें पेट्रोल से चलती थी, उसमें से पैसा निकाल के और ईवी की तरफ जा रहे हैं, यानी electric vehicle की तरफ जा रहे हैं, या EVM कहते हैं, electric vehicle manufacture companies जो हैं उनमें आजकल शेयर मार्केट जो है बढ़ी भी है और उसमें पैसे लगा रहे हैं। यहाँ मैं स्वीडन में रहता हूँ, स्टॉकहोम में, और यहाँ पे तकरीबन 70-80% गाड़ियाँ जो हैं वो electric की हैं या हाइब्रिड है, दोनों मिला के। नॉर्वे है, वहाँ पे कुछ दिन पहले अखबार में पढ़ रहे थे कि 80% गाड़ियाँ जो है वो electric पे हैं, जबकि नॉर्वे एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे तेल निकलता है, इतना तेल निकलता है कि वो अपनी ज़रूरियात पूरी कर लें और बेचते भी हैं। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता दुनिया जो है वो कन्वर्ट हो रही है इलेक्ट्रिसिटी की तरफ। पाकिस्तान में जैसे बात कर लें, पाकिस्तान के हवाले से कि साउथ ईस्ट एशिया से हमारा ताल्लुक़ है, यानी पाकिस्तान से, तो पाकिस्तान में भी पेट्रोल 300 रुपये लीटर हो जाएगा कुछ अर्से बाद। 300 रुपये लीटर का मतलब है कि एक आदमी अगर 3 लीटर पेट्रोल रोज़ ख़र्च करेगा, यानी सिर्फ मोटरसाइकिल की बात कर लें, तो उसका महीने का जो बिल होगा तकरीबन 30,000 रुपये बन जाएगा। 1,000 रुपये रोज़ अगर पेट्रोल पे ख़र्च करेगा तो 30,000 रुपये बन जाएगा, और 30, 40, 50 हज़ार रुपये उसकी सैलरी होगी, तो वो 30,000 रुपये कहाँ से देगा। लेकिन अगर उसकी जगह एक electric मोटरसाइकिल ले ली जाए तो उसमें 20 रुपये में वो चार्ज होती है मोटरसाइकिल, और तकरीबन आपका 2 लीटर पेट्रोल की बराबर जो है उसकी रनिंग होती है। यानी होंडा 70 अगर ले लें तो 1 लीटर पे 70 किलोमीटर तो वो कहते हैं, लेकिन ये कि वो 50-60 किलोमीटर 1 लीटर में जाती है। और अगर electric bike अगर आप चार्ज कर लें 20 रुपये में तो तकरीबन जो है वो 100 किलोमीटर जाती है। अगर कम भी कर लें तो चले 50 जाती है, 50% में बात कर लेते तो 50 किलोमीटर जो है उसमें आपकी बचत कितनी हुई ये आप ख़ुद जानते हैं कि कहाँ 20 रुपये और कहाँ जो है वो 300 रुपये। तो आप ख़ुद लगा लें कि अगर 20 रुपये अगर आप रोज़ाना ख़र्च करेंगे अपनी मोटरसाइकिल पे तो महीने के 600 रुपये का ख़र्चा है। अगर इसको बढ़ाया जाए मैक्सिमम तो 1000 रुपये का ख़र्चा है, लेकिन 30,000 और 1000 रुपये में तो फ़र्क है ना, आखिर आप खुद सोच सकते हैं। तो ये सारी बात है। कहने का मतलब है कि इलेक्ट्रिसिटी पे लोग कन्वर्ट हो रहे हैं। लेकिन लोगों का मसला ये है कि एक तो चार्जिंग की प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ जगह जगह जो है चार्जिंग पॉइंट्स वगैरह नहीं है। अब यूरोप वगैरह में तो कहीं शॉपिंग करने जाएँ तो वहाँ पार्किंग में electric का प्लग लगा हुआ होता है और आप प्लग लगा के चार्ज कर लें और उसमें थोड़े से पैसे भी डाल देते हैं। पैसों वाले भी हैं और बाज़ जगह फ्री भी है। यानी घर की पार्किंग जो है, यानी आपके इलाके में जो घर की पार्किंग है, यहाँ पे पार्किंग तो ख़रीदी जाती है तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी के पॉइंट भी होते हैं। वो पॉइंट ऑलरेडी पहले से लगे हुए हैं क्योंकि यहाँ -15 टेम्परेचर होता है विंटर में, तो लोग अपनी गाड़ियों में प्लग लगा के रखते हैं ताकि गाड़ी गर्म रहे, तो वो ऑलरेडी प्लग होते हैं वहाँ पे गाड़ियों में करने के लिए। तो यही सारी बात है। आज मैं टीवी पे ही देख रहा था कि आजकल बहुत ज़्यादा इश्तहार आ रहे हैं इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल के, गाड़ियों के, लेकिन ये है कि अभी वो इतनी ज़्यादा कारआमद नहीं है। उसकी वजह यह है कि सिर्फ 100 किलोमीटर 3 घंटे 4 घंटे चार्ज करने पर 100 किलोमीटर जाती है। लिथियम बैटरी दुनिया में ईजाद हुई है, लेकिन वो बेतहाशा महंगी, अगर वो बैटरी लगाएं तो वही मोटरसाइकिल जो है तकरीबन 1.5 लाख की होगी। और हमारे आपको पता है कि हमारे यहाँ जो कहते हैं वो होता तो है नहीं। अगर वो आपसे कहें कि भाई लिथियम बैटरी की मोटरसाइकिल है इस वजह से महंगी है, तो वो हो सकता है कि वो झूठ ही बोल रहे हों, या फिर ये कि आपकी मोटरसाइकिल की <laughs> बैटरी चोरी हो जाएगी। ये सारे मसले मसाइल तो हैं। इस वजह से जिनके यहाँ घर हैं और घर के अंदर खड़ी करते हैं उनके लिए तो आसानी है, लेकिन जो अपार्टमेंट वगैरह में रहते हैं वहाँ पे चार्जिंग की प्रॉब्लम है, उन्हें एक्स्ट्रा एक प्लग लगाना पड़ेगा, फिर उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी, सब कुछ ये सारी प्रॉब्लम है। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता आप फ्यूचर में देखेंगे कि सारी चीज़ें जो है electric पे सारी चीज़ें कन्वर्ट होती चली जाएंगी। और solar energy पे, solar energy के प्लान जो है, ये जो पैनल जो है solar energy के, यूरोप वगैरह में तो एक नई रिसर्च हो रही है कि solar energy के जो पैनल हैं वो रात में भी कारआमद हों, बजाय इसके कि धूप में ही चलें। वो ऐसे बनाने की कोशिश करें जो रात में भी चलें। खैर रिसर्च हो रही है, उसमें कामयाबी नहीं हो रही। दूसरा काम वो ये कर रहे हैं कि solar panel का साइज़ छोटा करने की कोशिश कर रहे हैं। अब जैसे हमारे यहाँ इस वक्त जो है तकरीबन 900 वाट का भी solar panel आ गया है, यानी यूरोप वगैरह में तो 900 वाट का भी आ गया है, पाकिस्तान में 550 700 वाट के भी आ गए हैं। लेकिन ये कि उनका साइज़ बहुत बड़ा है, अगर उनका साइज़ छोटा हो जाता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जगह भी चाहिए होती है लगाने के लिए, और 9 फुट लंबा होता है और 4 फुट चौड़ा होता है। तो वो आप कितने लगा सकते हैं अपनी छत पे? अगर आपका 120 गज़ का घर है और आपकी छत सिर्फ 100 गज़ की है या 60 गज़ की छत है तो उस पर आप 4-5 ही लगा सकते हैं। अगर छोटे हो जाते हैं तो और ज़्यादा लग जाएंगे, प्राइस भी कम हो जाएगी। छोटे होने के बाद केयर करना भी, कैरी करना भी आसान होगा।
तो ये सारी बातें हैं। तो अब देखें फ्यूचर में जो है दुनिया आहिस्ता आहिस्ता जो है वो तेल को छोड़ देगी और उसके बाद शिफ्ट हो जाएगी साउथ और ऐसे कंट्री जो ऑयल पे डिपेंड करते हैं, तेल बेचने वाली जो कंट्री हैं, जैसे सऊदी अरब बहुत बड़ा कंट्री है, ईरान है, फिर दुबई है, इधर उधर। तो ये लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि टूरिज़्म की तरफ जाएँ। तो सऊदी अरब ने भी प्लान किया है कि अपने मुल्क में जो है टूरिस्ट प्लेस वगैरह बनाएँ, म्यूज़ियम बनाएँ या आर्टिफिशियल खूबसूरती एक दिखाएँ और लोग चमक धमक दिखाएँ और टूरिस्ट के हिसाब से अपने मुल्क को जो है वो डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। फिर वहाँ के कानून भी चेंज कर रहे हैं, थोड़े से आज़ाद कानून लेकर आते हैं, क्योंकि टूरिस्ट ज़्यादातर ऐसे मुल्क में जाते हैं जहाँ पे वो फ्री होके जो है वो सारा कुछ कर सके, यानी पीना पिलाना, पबिंग वगैरह और होटलिंग और डांसिंग और ये सारी चीज़ें टूरिस्ट को मिलती हैं। तो टूरिस्ट ज़्यादातर यूरोप अमेरिका के वहीं जाते हैं और यही टूरिस्ट जो हैं जिनसे पैसे कमाए जा सकते हैं, वरना एशियन कंट्री के जो टूरिस्ट हैं उनसे तो इतना ज़्यादा पैसे नहीं कमा सकते। फिर ये कि मुसलमान मुल्क के टूरिस्ट जो हैं वो ये सारे काम नहीं करते, लेकिन बाहर के टूरिस्ट को अट्रैक्शन देने के लिए अपने अपने मुल्क में हाई राइज बिल्डिंगें भी बना रहे हैं, फिर इश्तहारात लंबे चौड़े दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें हैं। खैर ये तो होता रहता है। तो इस तरह आप टूरिज़्म की तरफ जा रहे हैं, जबकि जब जाना चाहिए था तब तो गए नहीं, सो रहे थे कि भाई तेल बेचो और खाओ और मज़े करो, लेकिन वो मज़े ख़त्म होने वाले हैं। दूसरी चीज़ ये है कि रशिया यूक्रेन की वॉर के बाद जो है रशिया की सबसे बड़ी आमदनी जो है वो तेल की है, और जहाँ जहाँ जब जब यूरोप का तेल और गैस बंद होने की बात होती है या अंदेशा होता है, अब जैसे वर्ल्ड वॉर हो तो आप क्या करेंगे, सारे सबसे पहले जो हमले आपके मुल्कों में होते हैं वो नेचुरल रिसोर्सेज पे, डैम पे होता है, फिर ये कि बड़े बड़े जो electric बनाने के प्लांट लगे हुए हैं उनके ऊपर होता है। तो इस वजह से ये चीज़ें ईजाद हो गई हैं कि भाई अपने घर की छत पे solar panel लगाएं और हासिल करें। और इससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो गांव देहात में जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह के गांव देहात में रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए ज़्यादा फ़ायदा हुआ है कि वो उनको बेचारों को जब से हमारा मुल्क बना है उनको तो इलेक्ट्रिसिटी की लाइन ही नहीं दी गई। आप अभी भी यह हाल है कि आप अगर इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन लेते हैं तो एक लंबी चौड़ी आपको रिश्वत देनी पड़ती है। एक ज़माना था जब हमने टेलीफोन की दरख्वास्त दी थी टेलीफोन लगवाने के लिए 70s में या 80-85 तक तो यही हाल था। तो या तो कहते थे कि आप 20,000 रुपये जमा कर दें और फिर ऐसा ऐसा बिल में कट जाएंगे, टेलीफोन आपका फ़ौरन लग जाएगा कुछ महीनों में। लेकिन डिमांड नोट हमने जमा कराया हुआ था, तकरीबन 10 साल हो गए थे, और ये है कि ईमानदारी से तो नहीं लगा। फिर ये कि बाद में जो है लोग जगहों से शिफ्ट हो जाते हैं, तो फिर खैर एक वो जानने वाले थे, यहाँ भी अप्रोच हासिल करना पड़ी और फिर उन्हें लगा दिया था। फिर उसके कुछ साल बाद ही जो है पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन का ज़माना आ गया और उसके बाद जो है लोगों ने मोबाइल फ़ोन लेना शुरू किए और पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन के लैंडलाइन के फ़ोन जो है वो कटवाना शुरू कर दिए, क्योंकि वो ज़्यादातर ख़राब रहता था। दूसरी चीज़ ये है कि बिल नहीं रुकता था, टेलीफोन ठीक हो नहीं हो, लो लाइन रेंट जो है आपके यहाँ जो है 150-200 रुपये आता था, तो लोगों ने कहा ये भी क्यों थे, कटवा दिए, क्योंकि हर आदमी ने अपना पर्सनल फ़ोन रख लिया था उसके पास। और अब ये हाल है कि लोग लैंडलाइन तो लगवाते ही नहीं हैं, सिर्फ इस वजह से नहीं लगवाते कि एक तो बिला वजह का बिल देना है और लोग फ़ोन ही नहीं करते। तीसरी चीज़ ये है कि इंटरनेट के लिए लोगों को कनेक्शन चाहिए होता है, तो अब थोड़ा सा बहुत ज़्यादा ये है कि एफिशिएंट हो गए हैं और काम करने लगे हैं, क्योंकि लोगों ने तो लाइन लेना छोड़ दी। और होता ही यही है। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता जो है ये ऑयल प्राइसेस तो बढ़ रही हैं, कोशिश कर रहे हैं कि सारा ऑयल कमा लें अच्छा खासा। जो लोगों ने ख़ास तौर पे जिन लोगों ने अपने मुल्क में ऑयल जमा रखा हुआ है, उन्होंने आर्टिफिशियल तरीक़े से प्राइजेस बढ़ाई हैं ताकि अपना तेल बेचें। जैसे कि अमेरिका ने बहुत ज़्यादा तेल जब सस्ता होता है तो अपने मुल्क में भर लेते हैं, जब महंगा होता है तो बेच देते हैं। ये एक बिज़नेस है। अब उनके यहाँ जो एक्स्ट्रा स्टॉक जमा है, जो यानी बचा के रखा हुआ है, तो वो सब बेच रहे हैं। यानी सारी दुनिया तेल बेच रही है, प्राइस आर्टिफिशियल बढ़ा दिए ताकि कमाई कर लें। उसके बाद आप ख़ुद देखेंगे कि यह पेट्रोल की प्राइस जो है वो 50-60 डॉलर पे आ जाएगी। तो यह हाल है दुनिया का, नई से नई चीज़ें आती रहती हैं। solar panel की बात कर रहा था, अब जैसे हमारे वापडा है, KESC Karachi electric supply corporation, या KE के लें कराची electric. अब अभी तो अपनी मनमानी कर रहे हैं, बिजली electric आए नहीं आए बिल ज़रूर आता है। फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस, ये फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस वो होते हैं कि इनके जो लाइन लॉसेज होते हैं और जितनी भी बिजली चोरी होती है उसके सारे बिल आवाम के ऊपर जो है बांट देते हैं उठा के परसेंटेज के हिसाब से। फिर उसके बाद electric ड्यूटी होती है। ऐसे लगता है इलेक्ट्रिसिटी हम अमेरिका से ख़रीद रहे हैं, electric ड्यूटी का एक ही, लेकिन बस पैसे लेने के लिए हर किस्म की ड्यूटी लगा देते हैं। मीटर रेंट, आप अपने घर में ज़रा इलेक्ट्रिसिटी लगवाएं, वो एक तो लाख 1.5 लाख रुपए में तो आपको कनेक्शन देते हैं, मीटर के भी पैसे आपसे ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद मीटर रेंट जो है सारी ज़िंदगी ले रहे होते हैं। आप मीटर बदलवा दें फिर पैसे दें, यानी बस दिए जाएं पैसे। electric ख़र्च करें नहीं करें, आपके यहाँ बिल उतना ही आता है। यही है, उनको समझाना पड़ता है भाई इस दफ़ा तो हम एक साल से तो हमारा घर बंद पड़ा है। वो इस बात को नहीं मानते। आपको फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज, ये चार्ज है, वो चार्ज है, लेकिन आने वाले वक्त में solar panel नई सी नई चीज़ें ईजाद हो गई हैं, लिथियम बैटरीज आ गई हैं जो कि बहुत ज़्यादा, उनकी गारंटी भी तकरीबन 25 साल की होती है। और ये कि 200-300 एम्पेयर तक की बैटरी आ गई हैं, इस वक्त तो महंगी हैं, सस्ती हो जाएंगी, ज़्यादा लगवा लेंगे। फिर ये कि बहुत ज़्यादा लोग लगवाएंगे पैनल वगैरह ये वो, तो इनकी प्राइसेस भी कम हो जाएंगी। बहुत सारी कंपनियां हमारे मुल्कों में जो है पैनल बनाने की अभी शुरू हो गई हैं और ज़्यादा हो जाएंगी, नई से नई ईजाद हो जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि ये electric कंपनियां आपके सामने एक वक्त ऐसा आएगा कि ये फ्री में देने को बैठे होंगे, यानी कनेक्शन आप फ़ोन करें फ़ोन करें, घंटे बाद आपके यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन दे देंगे, तैयार बैठे होंगे, लेकिन लेगा कोई नहीं। हर आदमी जो है solar panel पे गुजारा करेगा और उसी से बिजली बनाएगा, और रात में काम करने वाले भी solar panel ईजाद हो ही जाएंगे। तो ये जो कंपनियां जो लोगों के साथ कर रही हैं हशर, ये कल को मक्खियाँ मारेंगी बैठ के। हो सकता है कि इनकी मर्ज़ी की हुकूमत आ जाए और कोई नया लॉ बना दे कि भाई आप solar panel लगवाएं तब भी लाइसेंस दें, उसका लाइसेंस दें या टैक्स दें, क्योंकि हुकूमत उनके अपने लिए तो सब कुछ फ्री है। हमारे जितने हुक्मरान हैं उनको इलेक्ट्रिसिटी, पेट्रोल शिट्रोल हर चीज़ उनको तो फ्री में मिलती है, इसलिए उन्हें परवाह नहीं होती जितनी चाहे महंगी कर दें। लेकिन आपके ऊपर टैक्स लगा लगा के अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, अपनी अय्याशियाँ, फ्री की ज़मीनें एक दूसरे को अलॉट कराना। बहुत से ऐसे इदारे हैं जो अपने वर्कर को फ्री की क्या कहते हैं ये ज़मीनें शमीनें ये वो सारा चीज़ें, काम सारी ज़िंदगी नहीं करना लेकिन फ्री में ऐश करना है। उसकी मिसाल ये है कि हमारे मुल्क की असम्बलियों में आप देखें लोग बैठे हुए हैं, आप गौर कर लें कभी भी, कोई ऐसी बात नहीं कर रहे होते जिससे अवाम को फ़ायदा हो। सिर्फ अपने जो है वो कमीशनों की और क्या कहते हैं ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट वगैरह पास कराना और नक्शे पास कराना और रोडों के ठेकों की ये बातें हो रही होती हैं कि भाई उनको तरक्याती बजट के पैसे नहीं मिल रहे, उस पर रोना रो रहे होते हैं, क्योंकि जब पैसे मिलते हैं तो आधे तो उन्होंने खा जाने होते हैं 100%, क्योंकि नमाज का टीका तो असम्बली में बैठे हुए सबके माथे पे होगा, लेकिन वो नमाज का टीका नहीं होती है, वो करप्शन का टीका लगा हुआ होता है इनके ऊपर। जो निशानी है ना, आप किसी भी इदारे में चले जाएं, पाँचों वक्त नमाजी होगा, लेकिन रिश्वत ले लेने में भी मास्टर होगा। और ऐसे ऐसे तरीक़े से अब तो रिश्वत लेते हैं कि उनको पता होता है, सामने तो लेते नहीं, कहते हैं वो नीचे पान वाला बैठा है उसे जाके इतने पैसे दे दो। और आजकल तो मोबाइल फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन पे कह देते हैं भाई ये साहब आ रहे हैं इनसे पैसे ले लो, या फिर ये है कि उसके पास जाते हैं वो ख़ुद ही फ़ोन पे बात करा देता है। और वहाँ पे एक तरीक़े का इनका एक अलहदा से कोने में बैंक होता है जहाँ पे आप पैसे जमा कर दें। मकसद ये है कि ये सारी बातें हैं। अभी तक electric vehicle पॉलिसी भी नहीं बनी, EVM की कोई पॉलिसी हमारे यहाँ नहीं है। यानी गाड़ियाँ वाड़ियाँ जो electric की हैं वो रजिस्टर वो गाड़ियाँ तो हो जाती हैं, लेकिन कि मोटरसाइकिल और दूसरी चीज़ electric की जो बन रही है, सुना है कि उसको जो है रजिस्ट्रेशन उनकी नहीं होती। लेकिन ये आप सुना है कि कोई पॉलिसी बनने वाली है और उसके बाद ये सारा कुछ होगा। तो बात ये सारी कि लोग लेने में हिचकिचा इसलिए रहे electric vehicle या मोटरसाइकिल वगैरह, उसकी वजह ये कि मोटरसाइकिल तो हाइब्रिड आई नहीं कि पेट्रोल पे भी चल जाए electric पे भी चल जाए तो लोग वही ख़रीदें। सिर्फ electric ही आई है, उसको चार्ज करने की प्रॉब्लम है। होना तो ये चाहिए कि आदमी जहाँ भी जाए वहाँ पर electric का पॉइंट हो, तब तो लोग गाड़ियाँ मोटरसाइकिलें ख़रीदेंगे, अदरवाइज़ उनके लिए बहुत मुश्किल होगी। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता जो आप खुद देखेंगे चेंजिंग आएगी और सब कुछ होगा।
तो ये सारी बात है। तो बस दुनिया चेंज हो रही है, देखें फ्यूचर में क्या होता है। और अल्लाह ताला हमारे मुल्क को जो है क़ायम व दायम रखे। लेकिन ये कि हमारे लीडरान तो पूरी कोशिश कर रहे हैं बेचारे कि पाकिस्तान कायम ना रहे। इनकी हरकतें तो यही ना, क्योंकि इन्होंने तो वहाँ रहना नहीं है। ऑस्ट्रेलिया में इनकी ज़मीनें हैं, सुना है कुछ लोगों ने जजीरे भी लिए हुए हैं, कुछ लोगों ने बहुत कुछ बना लिया, लेकिन बाहर मुल्कों में रखा हुआ है, क्योंकि अंग्रेज़ों ने जाते जाते जो है ऐसे ही नहीं गए थे हमें छोड़ के, वो भी प्लान करके जाते हैं। अफ़गानिस्तान से भी अमेरिका गया है, लेकिन आपको फ्यूचर में पता लग जाएगा कि उन्हीं के लोग बैठ गए आके डील करके। होता ये अंग्रेज़ों ने जाते जाते जो है अपने इदारे ऐसे बना दिए थे जहाँ पे जो भी उनकी आगे की पॉपुलेशन हमारी हो वो उन्हीं की लॉयल हो, उन्हीं के काम करे। अब करप्ट लोगों को बिठा दिया है, वो सारा पैसा मुल्क का जमा करके, और इंग्लैंड का ही कब्ज़ा था ना हमारे यहाँ, सारी मनी लॉन्ड्रिंग इंग्लैंड ही जाती है। ये क्या सिस्टम है देखें कि ख़ुद है भी नहीं, सामने आते भी नहीं <laughs> और बताते भी नहीं कि अपने लोगों को बिठा दिया और पैसा मुल्क का जमा करके उनके मुल्क में भेज देते हैं। और जितना वो अमेरिका कर्ज़ा देता है पाकिस्तान को, वो सारा पैसा अमेरिका में चला जाता है, सारा प्रॉपर्टी में लगा होता है, उधर लगा होता है, तो उन्हें कोई मसला नहीं है, बस मज़ीद चढ़ जाते हैं। एक बार ऐसा आएगा कि हम अपने मुल्क की चाबी इनके हवाले करेंगे, शुक्रिया कहेंगे और ख़ुद भाग जाएंगे। हम लोग तो नहीं भागेंगे, वो लोग भागेंगे जो इस मुल्क को आहिस्ता आहिस्ता बेच रहे हैं। अफ़गानिस्तान की जंग हुई थी तो इन्हें तो ये करना चाहिए था कि मुल्क का सारा कर्ज़ा माफ़ करा लेते, कर्ज़ा माफ़ नहीं कराया, कमीशन ले लिया। और उन्होंने कमीशन देने पे ही वो राज़ी थे, जबकि उनसे किसी ने ये नहीं कहा कि भाई हम तुम्हारी जंग लड़ रहे हैं इस मुल्क से, तुम हमारे मुल्क का कर्ज़ा जो है माफ़ कर दो सारा, क्यों नहीं कहा? नहीं, कभी नहीं कहेंगे, क्योंकि ये तो चाहते हैं कर्ज़ा चढ़ा रहे, चीज़ें बढ़ाते रहें, आवाम को कभी भी ये सुकून का सांस लेने देंगे ही नहीं। लेकिन ये है कि आवाम के लिए कुछ नई चीज़ें जो है उसके लिए अच्छी हैं कि भाई ये इलेक्ट्रिसिटी की गाड़ियाँ electric की इसकी उसकी आ रही हैं, जिसकी वजह से जो है हो सकता है उनको कुछ रिलीफ मिल जाए, अदरवाइज़ तो कुछ समझ में नहीं आता। मैं हूं Najam Alvi और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, और इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट्स में लिखें कि कैसे लगा और अगली हम किस मौजू पे बात करें, ये भी आप एडवाइस दे सकते हैं हमें। और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और फेसबुक पे शेयर कर लें अगर दिल चाहे तो आप ये अपने लोगों से शेयर करें ताकि हमारा चैनल थोड़ा सा प्रमोट हो, क्योंकि अभी हमारा नया चैनल है और ये कोशिश कर रहे हैं कि इसको आप लोग प्रमोट करें और कोशिश करते हैं कि ऐसी इन्फॉर्मेशन लाएं जो आपके पसंद आई। ठीक है, खुदा हाफिज़, कल फिर मिलेंगे, खुदा हाफिज़।